एलो एवरीवन एकलव्य मोडर रेजिदेंशल स्कूल जो की हर राज्य में खोले गए हैं और आप अपने राज्य में जो है नौकरी पासकते हैं पर्मानेंट पोस्ट रहने वाली है ट्रेंड ग्रेजुएटर टीचर्स के जो पद हैं 5,660 जो है वो कुल पदों की संक्या है विश्यवार पदों की संक्या हम देखेंगे जो भी स्टूडेंट जिन्होंने पहले फॉर्म फिल नहीं किया था तो दुबारा से जो है अपने सब्जेक्ट के जो जितनी भी वेकैंसी है वो आप देख सकते हैं आयू योगता चैन प् फीमेल के जो है 335 और 334 वेकैंसी है यानि TGT और होस्टल वार्डन के ही केवल जो है वो 6329 पद यहां पर आये हुए हैं अब सब्जेक्ट देख लेते हैं सब्जेक्ट जो है कौन-कौन से हैं तो हिंदी में जो है वो 606 पद हैं इंग्लिस में 671 हैं मैट्स में 686 हैं सोसल अब स्टरीज में 678 हैं कुल जो है वो 3311 पद यहां पर सब्जेक्ट वाइज है नेक्स्ट जो है वो थार्ड लेंग्वेज कई स्टूडेंट पूछते हैं कि संस्कृत जो है यहां पर विशय नहीं दिया गया है तो बिल्कुल यहां पर लेंग्वेज में जो है आप आप लोगों का सेलेक्शन जो है वो आपके राज्य में भी हो सकता है होस्टल वार्ड मेल और फीमेल की जो वैकेंसी है वो 6689 है जिसमें अन्रिजर्व कैटिकरी यहां पर 273 पद है इसके लावा EWS के 66 पद है next eligibility हम देखेंगे उससे पहले यहां पर pay scale देख लेते हैं हम तो यह सरकारी नोकरी है permanent post रहने वाली है trained graduate teacher English, Hindi, Math, Science, Social Science, Third Language, Librarian इनको जो मिलेगी salary तो 44,900 basic pay है और उसके बाद एक लाग 42,400 यहां पर 7th pay commission के according आप लोगों की salary रहने वाली है उसके अधर जो trained graduate teachers के जो पद है जैसे music है, art है, physical education teacher है तो इनके 35,400 से salary लेकर और 1,12,400 तक salary रहेगी hostel warden की salary जो है 29,200 से 92,300 रहेगी तब ही हमने music और art का subject नहीं देखे हैं, कितने पद हैं तो भी आप देख लेए यहां पर music के 320 है, art के 342 पदों पर vacancy है, physical education teacher male, female के 321 और 345 पद है और librarian के 379 पद है उसके बाद eligibility criteria and qualification, trained graduate teachers के जितने subject हैं, English, Hindi, Math, Science, Social Science और language के सहित age limit यहां पर कही गई है, 35 साल जो है अधिकतम होनी चाहिए, यहां पर general category ठीक है उसके बाद SC, ST, OBC और other category तो यहां पर government of India के नियमों के according age relaxation आयू में छूट दी जा रही है कितनी दी जा रही है तो यह भी हम अभी देखने वाले हैं तो qualification जो है यहां पर post wise जो है सबसे पहले हम देख लेते हैं तो यहां पर trained graduate teacher Hindi के लिए का है Hindi as a subject in all the three years of degree course इसना तक के तीनो सालों में आपने हिंदी जो है एक subject के रूप में पढ़ा हो English के लिए अगर आप apply करेंगे तो English आपने पढ़ी हो तीनो साल math के लिए अगर आप apply करेंगे तो यहां लिखा है कि bachelor degree में आपके math के साथ में जो है physics and any one of the following subject जैसे chemistry है electronics है computer science है statistics है यह subject आपके होने चाहिए ठीक है next science के लिए आप देख सकते है botany, zoology, chemistry यह subject जो है इनके लिए जो है आप लोग apply कर सकते हैं यह subject आपके इस नातक में आपने पढ़े हो साथ में यहां पर सबसे जादा यहां पर problem आती है trained graduate teacher social studies में subject combination में तो यहां पर आपके पास दो subject जो है यहां होने चाहिए graduation level में या तो history के साथ में geography हो या history के साथ में economics हो या history के साथ में political science हो ठीक है geography अगर आपके पास रही है इस नातक में geography के साथ में history है या economics है या geography के साथ में political science है या आपने पढ़ी हो तो यहां पर दो subject जो हैं वो आप लोगों के history या geography के साथ में मांगे गई हैं या फिर history or geography as above should have been studied for all three years in the graduation या फिर इसना तक में आपने history or geography तीनों साल जो है एक साथ पड़ी हो यहां पर लिखा है in case of honors degree in history the candidate should have studied geography, economics, political science in any of the two years of the course ठीक है तो जो भी honors degree वाले हैं history में तो उन्होंने geography, economics, political science जो यह दो subject जो है वो पढ़े होने चाहिए तो यह तो subject हो गए third language यानि भासा में यहां पर का है कि जो आपकी भासा है जैसे sanskrit भासा है तो आपने तीनों साल इसना तक में पढ़ी होनी चाहिए इसना तक में जो है बता दिया कि तीनों साल जो है subject वो आपको पढ़ा होना चाहिए जिसके लिए आप apply करेंगे उसके बाद जो है यहाँ पर CTAT paper 2 आपका qualify होना चाहिए B.Ed की degree जो है वो साथ में होनी चाहिए music के लिए आप देखें यहाँ पर 35 साल उम्र है और इस relaxation है विलकुल qualification बैचलर डिगरी आपकी music में होनी चाहिए arts के लिए जो है qualification डिगरी आपकी fine art या craft में होनी चाहिए या फिर B.Ed डिगरी जो है fine art में मांगी गई है physical education teachers के लिए यहाँ पर bachelor degree physical education में होनी चाहिए librarian के लिए जो है यहाँ पर library science में डिगरी मांगी गई है या फिर graduation के साथ में एक साल का अगर आपके पास library science का diploma है तो भी आप eligible है form fill कर सकते हैं hostel warden के लिए उम्र वही है 35 वर्स है चार साल का जो है integrated degree course अगर आपने किया है या फिर bachelor degree है तो आप यहाँ पर form fill कर पाएंगे ठीक है तो यह जो है बता दिया मैंने कि सभी के लिए जो उम्र है वो 35 साल general category की है अभी जो है IU में छूट जो है वो कितनी मिल रही है तो यह हम चेक कर लेते हैं तो यहाँ पर आप देखें मुझे रखता है कि सभी जो है form fill कर पाएंगे जो भी form fill करने के लिए रहे गए थे तो बिलकुल कर दें क्योंकि 19 October last date है SCST जो है इनको 5 साल की चूट मिल रही है यानि कि 35 में जो है वो 5 आप जोड़ दें यहाँ पर OBC में को जो है तीन साल मिल रही है 35, 36, 38 ठीक है 38 साल तक है और इनकी जो है वो 40 हो गई उसके बाद जो है यहाँ पर और भी आप देखें women women किसी भी category की हो TGT post के लिए आप apply करती है तो 10 साल यानि 35 साल पहले है general category की और इसमें 10 साल आप जोड़ दें 45 साल तक की women candidate यहाँ पर apply कर पाएंगी ठीक है इसके बाद जो है यहाँ पर PWD में SCST 15 साल OBC 13 साल general 10 साल ठीक है इनको सभी को और भी छूट दी जा रही है सारी चीजे मैंने आप लोगों को बता दी है एज योगेता क्या रखी गई है सैलरी आप लोगों को क्या मिलेगी और इसके बाद जो है पोस्ट केस्वे टीचर्स के लिए भी जो है मैं अलग से वीडियो बना दूगी ताक ही आप लोग जो है दुबारा से देख कर जिनों कोने फॉर्म नहीं फिल किया है तो फॉर्म फिल कर पाएंगे थैंक यू